दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया, जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। नमस्कार, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। अंतर्राष्ट्रीय खबरों में दिलचस्पी रखने वाले लोग, हर व्यक्ति के लिए जियोपॉलिटिक्स जिस तरह से मुड़ती है, जिस तरह से नए समीकरण सामने आते हैं, कई बार वह हैरान और परेशान करने वाले होते हैं। अब देखिए ना, कुछ समय पहले ही अमेरिका और चीन दोनों के जो नेता हैं वो एक दूसरे से उन्होंने बातचीत की, पुराने दोस्त कहा, और ठीक इस समय जब हम बात कर रहे हैं, अमेरिकी राष्ट्रपति ने दो देशों के ऊपर निशाना साधा। दोनों देशों को उन्होंने कहा कि वो अथॉरिटेरियन स्टेट के तौर पर हैं, सबसे बड़े चैलेंज के तौर पर हैं। इन तमाम समीकरणों को समझने के लिए ज़रूरी है एक विशेषज्ञ की निगाह देखना कि जो सामने दिखाई दे रहा है उसके पीछे की कहानियां क्या हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं प्रबीर पुरकायस्थ। प्रबीर, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरह से अमरीकी राष्ट्रपति ने सौ देशों की जो कॉन्फ्रेंस की लोकतंत्र के ऊपर, उसमें उन्होंने दो देशों को चिन्हित किया। उन्होंने कहा कि रूस और चीन अथॉरिटेरियन स्टेट हैं और जो मौजूदा क्राइसिस है यहाँ पर उन्होंने निशाना साधा कि उसका एक बड़ा कारण है ये। ये आप कैसे देखते हैं कि ये जो सौ देशों का डेमोक्रेसी पर, लोकतंत्र पे जो सम्मेलन है, summit for democracy, इसमें रूस और चीन को वो चिन्हित करते हैं?
देखिए, ये तो एक cold war का नया शुरुआत एक तरह से हम कह सकते हैं, क्योंकि यही पहले इनके निशाने में थे जब चीन आज़ादी या क्रांति वहाँ पर जो कह सकते हैं माओ सेतुंग के नेतृत्व में हुआ था, रूस समाजवादी था। तो ये पहले जो ध्रुवीकरण था cold war की, लगता है दूसरा एक उसका चैप्टर शुरू होने वाला है। इसको डेमोक्रेसी वर्सेस अथॉरिटेरियनिज्म की नामक नामकरण कर रहे हैं biden. हालांकि अगर आप देखें पिछले 50, 60, 70 साल के इतिहास को देखें तो जिसको अथॉरिटी अथॉरिटेरियन स्टेट सभी मानते हैं अमेरिका को लेकर, उनमें से सबसे ज़्यादा समर्थन अगर किसी ने किया है तो अमेरिका ने किया है। चाहे उसमें हथियार देना उनको, वहाँ पर कूस को समर्थन करना, वहाँ के जनवादी राष्ट्र जो थे उनको गिराना। तो पचास के बाद की इतिहास जो है, जब से cold war चला और cold war ख़त्म होने के बाद भी वो अथॉरिटेरियन स्टेट्स और अमेरिका का अलायंस ही आप देखेंगे सबसे ज़्यादा इसमें
मतलब उनकी छत्र छाया, अमेरिका ने अपनी छत्र छाया बनाए रखी और तब्दीली भी करते रहे शासन में अपने हिसाब से।
शासन वर्ग। जैसे आप देख सकते चिली का कू जो पिनोचे वहाँ पर कू करके वहाँ पर आया था, खून की नदी बहाया वहाँ पे। अब देख सकते जिसको अथॉरिटेरियन स्टेट सभी मानते हैं कि राजा रजवाड़े अभी भी वेस्ट एशिया में है, तेल के ऊपर बैठे हुए हैं।
हम्म हम्म।
सबसे उनका घनिष्ठ मित्र कौन है? अमेरिका है। तो चाहे वो सऊदी अरेबिया हो, चाहे कुवैत हो, चाहे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स हो,
सऊदी अरब हो या छोटा फिलीपींस जहाँ पे हथियार भी देते हैं ये
इस वक्त दुतर्ते की जो सरकार सभी उसको कह रहे अथॉरिटेरियन है, वहाँ भी बोल्सोनारो आप देख सकते हैं लैटिन अमेरिका में ब्राज़ील।
ब्राज़ील के।
और हमारी अगर डेमोक्रेसी की मान देखें तो अभी सभी जो कह कह सकते नंबर्स हैं उसमें हम पीछे जा रहे हैं। और ये देखते हुए जो उस वक्त आप डेमोक्रेसी की बात करके अगर सबको इकट्ठा जोड़ना चाहते हैं, इसका मतलब है कि एक्चुअली ये ध्रुवीकरण जनवाद के लिए नहीं है, ये ध्रुवीकरण रूस और चीन के खिलाफत मुखालफत करने के लिए है। और अगर अथॉरिटेरियनिज्म की बात करें, अमेरिका के अंदर डेमोक्रेसी का खतरा अभी सभी कह रहे हैं कि वहाँ पर है और ट्रंप शायद दोबारा वहाँ पर ना आ जाए अगले चुनाव में। तो ये सब देखते हुए इस वक्त अमेरिका का जनवाद पर दृष्टि इतना नहीं है जितना उनका रूस और चीन के खिलाफ ध्रुवीकरण की है।
जी इसी संदर्भ में 16 दिसंबर को इन दोनों देशों ने यानी रूस और चीन ने वीडियो के ज़रिए मीटिंग की putin और वहाँ पर, और दोनों ने इस्तेमाल किया ओल्ड फ्रेंड दोबारा कहा गया। जब अमेरिका और चीन के बीच बातचीत थी तो वहाँ पे भी ये रेफरेंस आया था। ये जो मुलाकात है, ये जो बातचीत है, और ये बताया जा रहा है कि जो विंटर ओलंपिक्स 22 में होने वाले हैं फरवरी में, शायद ये दोनों देश के जो नेता हैं वहाँ पर उनकी मुलाकात होगी। ये जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुई है, जो मुलाकात हुई है, ये क्या संकेत देती है?
देखिए, ये तो साफ साफ आप जो कह रहे हैं यही है कि जैसे biden ने सौ देशों की समावेश की, उसका जवाब में शी और putin दोनों मिले और उन्होंने अपना दोस्ती का इजहार किया और एक तरह से उन्होंने ये कहा कि हम दोनों एक साथ हैं, अमेरिका और नेटो के खिलाफ हम अभी तैयार हैं कि कुछ भी होगा तो हम दोनों मिल के लड़ेंगे। अगर जो आप जियो स्ट्रेटेजी की बात कहते कह रही थी तो आप देखिए वहाँ पर क्या चल रहा है। एक वो ताइवान, एशिया एशिया इंडो पैसिफिक के नाम पे, एशिया नहीं, इंडो पैसिफिक के नाम पे वहाँ एक ध्रुवीकरण ध्रुवीकरण की जा रही है चीन के खिलाफ, जिसपे ऑस्ट्रेलिया और भी जापान, अमेरिका, हम भी उसमें शामिल होना चाहते हैं, हिंदुस्तान भी वहाँ शामिल होना चाहती है।
हम्म हम्म। जी।
तो ये एक ध्रुवीकरण वहाँ पर चल रहा है कि पोलराइज करें china के खिलाफ। और इधर यूरोपियन यूनियन को लेके ये यूक्रेन को मसा, एक मसाला बना के वहाँ रूस के खिलाफ एक ध्रुवीकरण करने की कोशिश हो रही है। तो ये दोनों की जो पर जो प्रेशर है, और दोनों मिलिट्री प्रेशर है, ये मत समझिए कि सिर्फ आलोचना हो रही है या सिर्फ निंदा कर रहे हैं, यहाँ पर मिलिट्राइजेशन भी इन दोनों जगहों पे हो रहा है। रू अमेरिका की नेवी जो है वो साउथ चाइना सी से गुजर रहे हैं, चीन के बहुत करीब, ताइवान और चीन के बीच में जो खाड़ी है उसके बीच में से जा रहे हैं। तो वहाँ पर मिलिट्री प्रेशर बाकायदा चीन के ऊपर दी जा रही है। यूक्रेन में नेटो अभी ही इजहार किया कि हम जो है यूक्रेन को पूरी तरह से मदद करेंगे, जबकि ये पहले नेटो की पोजीशन नहीं रहा था।
जी।
तो ये देखते हुए लगता है कि दोनों देश ये तय कर लिए हैं कि अभी अमेरिका जिस मुद्रा में जिस तरीके से चल रहे हैं उसमें इकोनॉमिक सैंक्शंस, हथियार की धमकियां कम से कम, ये सब चलेंगे। और अभी जिस जैसे ताइवान को लेके चल रहा है उस तरह के ताइवान तनाव सिर्फ यूक्रेन में नहीं, ब्लैक सी में भी हो रहा है। वहाँ पर जहाज़ें आसपास आ रही है, बॉर्डर्स रूस की सी कोस्ट के पास आ रहे हैं।
जी।
तो ये जो चीज़ें हो रही है इसको देखते हुए मैं समझता हूँ दुनिया एक काफ़ी नाजुक स्थिति में इस वक्त है। इसको समझने की ज़रूरत है, क्योंकि इस तरह के बातचीत से ये नहीं कि ये जंग चाहते हैं, पर जंग इस तरह के बातचीत के बाद छोटे मोटे घटनाओं से भी छिड़ जाने की संभावना रहती है। मैं बार बार हमारी इस चर्चा में कहता रहता हूँ कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को देखिए, कोई जंग चाहता नहीं था, विश्व युद्ध कोई नहीं चाहता था, पर हकीकत था कि छोटे मोटे घटनाओं से विश्व युद्ध वहाँ पर छेड़ा गया।
जी।
तो ये संभावना हमेशा रहता है, छोटी मोटी कोई चीज़ कोई कर दे, इसके बाद एक बहुत बड़ा जंग में ना हम फंस जाएं, और दोनों तरफ नाभिकीय अस्त्र है, तो वो बहुत खतरनाक होगी दुनिया के लिए।
जी।
मैं समझता हूँ हम लोगों के इसमें काफ़ी नज़र रखनी चाहिए, जो आप कहते हैं पड़ताल दुनिया में, कि क्या यहाँ पर होने जा रहा है और सबके ऊपर क्या असर पड़ेगा।
हम्म। हाँ, क्योंकि बहुत तेजी से घटनाक्रम भी बदलता है। एक समय दोनों दोनों दूसरे ढंग के देश बात कर रहे हैं, माना जा रहा है कि थोड़ी शांति हो रही है अफगानिस्तान को लेकर, सारे देश सामने आ रहे हैं और फिर वापस इधर जा रहा है।
दो समिट भी हो चुकी है इनके putin के साथ, biden की, biden के शी के साथ, इसके बाद भी इस तरह के घटनाक्रम हो रहे हैं, ये खतरनाक।
दो समिट भी हो गई। जी। जी जी, निश्चित तौर पे इस पर हम नजर बनाए रखेंगे। प्रबीर, दूसरी तरफ हमें दिखाई दे रहा है कि दुनिया एक बार फिर कोरोना की गिरफ्त में और उसके साथ साथ जो नया उसका वेरिएंट, नई नस्ल आई है ओमिक्रॉन, उसकी गिरफ्त में तेज़ी से बढ़ती जा रही है। जिस तरह से खबरें आ रही हैं अमेरिका से और ख़ास तौर से यूके से, ब्रिटेन से, तो उससे लग रहा है कि बड़ी तेज़ी से ग्राफ ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। तो क्या कुछ हो रहा है? सब जगह वैक्सीन भी हो चुकी, कई जगह बूस्टर डोज भी लग गया है, तो ये जो ओमिक्रॉन है ये कितना बड़ा खतरा आज की तारीख में है?
देखिए, ओमिक्रॉन के बारे में दो चीज़ कहने की ज़रूरत है। एक तो ये है कि जित जितना तेज़ी से वो बढ़ रहा है, इस तरह की विकास बढ़ने की बढ़ोतरी हमने पहले नहीं देखा।
यानी डेल्टा में इस तरह से नहीं था।
नहीं, डेल्टा की रफ्तार भी ये नहीं था जो हम इस वक्त देख रहे हैं। ओमिक्रॉन सबसे ज़्यादा फैलने वाली नस्ल है, तो ये साफ है कि डेल्टा से भी काफ़ी ज़्यादा न फैलने वाली नस्ल ओमिक्रॉन है। क्वेश्चन मार्क, सवाल अभी भी इस पर बना हुआ है कि कितने भारी बीमारी पैदा करेगा ओमिक्रॉन, अगर उस पर लोगों की इन्फेक्शन होती है तो कितना भारी बीमारी होगी, कितना मारक होगा, ये प्रश्न चिन्ह ज़रूर है।
मतलब कितना मारक होगा,
तो इस पर कोई बहुत ज़्यादा खुशखबरी इसको नहीं समझना चाहिए, क्योंकि अगर कम भी होता है पर नंबर्स अगर बहुत ज़्यादा होता है तो आपके उतना ही लोग अस्पताल में पहुंचेंगे। मान मसलन कि मान लीजिए एक दसवां जो है लोग उतना सीरियस बीमारी नहीं में गिरफ्त में नहीं आते जैसे डेल्टा में आते हैं, पर अगर दस गुना हो गया तो संख्या तो वही हो गई ना, और संख्या अगर ज़्यादा हुआ तो अस्पताल के सिस्टम्स कोलैप्स करने की स्थिति में आ जाते हैं। दिल्ली में देखा है और यूके में पहले देखा है और यूएस में भी देखा है, हर जगह पे यही तस्वीर आती है।
मतलब स्वास्थ्य सेवाएं पूरी चरमरा जाती हैं, मरीज को ले ही नहीं पाती वो,
हाँ, अगर मरीज़ का संख्या उनकी कैपेसिटी से ज़्यादा हो जाता है तब मौत भी ज़्यादा होता है और लोगों की जो परेशानी है बड़ा साफ नज़र आता है, क्योंकि अस्पताल के बाहर खड़े होते पेशेंट्स दिखते हैं तो बहुत एक दृश्य जो होता है डरावना दृश्य बन जाता है।
डरावना है बहुत
और वही पीक जब होती है इन सब चीज़ों की तब वही दृश्य नज़र आती है। अगर इस वक्त देखें तो यूके में सबसे ज़्यादा इस वक्त फैलाव यूके में है, वहाँ जहाँ पर एक मौत भी हुई है कि वहाँ पर करीब इस वक्त तिरानबे हज़ार लोग, 93,000 लोगों की पिछले एक दिन में बीमारी हुई है।
जी, जहां एक मौत भी हुई है।
उसमें से लगता है कि 60-70% ओमिक्रॉन ही होगी। तो ये देखते हुए ओमिक्रॉन इस वक्त डेल्टा से आगे चल रहा है, पर डेल्टा की बढ़ोतरी भी यूके में जारी है, तो स्पीड इसकी ज़्यादा है, डेल्टा गया नहीं है, तो डेल्टा भी चल रहा है पर डेल्टा से इसका फैलाव ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है, ये ज़रूर हमारे सामने है।
अच्छा, मतलब डेल्टा गया नहीं है।
तो एक तो बात साफ है कि वैक्सीन का एक फ़ायदा तो है कि सीरियस केसेस से बचाना। हमने पहले भी जिक्र किया है इसमें कि वैक्सीन से पूरी तरह से बीमारी नहीं होगी, ये नहीं घटना है।
जी।
घटना ये है कि वैक्सीन अगर आपके पास आप लिए हैं, पूरी तरह से वैक्सीनेटेड है, अब तो बूस्टर डोज की भी बात हो रही है, तो आपकी बीमारी बहुत ज़्यादा ख़राब होके और ख़राब होने की दिशा में नहीं जाएगी, तो बीमारी से आप बहुत सीरियस पेशेंट नहीं बनेंगे। हालांकि इसमें भी कमोबेश सीरियस केसेस होंगे, बट और उस पर डेथ्स की संभावना बहुत कम हो जाएगी।
अभी जी।
ये लगता है ओमिक्रॉन के साथ होगा वैक्सीन की वजह से। और अभी जो कुछ रिसर्च रिपोर्ट्स आ रहे हैं उसके लगता है कि ओमिक्रॉन को कहा गया कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को बहुत ज़्यादा जल्दी अपने गिरफ्त में कर लेता है, पर लंग में इनकी फैलाव डेल्टा वगैरह नस्लों से कम है, तो इसलिए शायद सीरियस केस बनने से रोके।
जी।
पर साफ तस्वीर यह है कि ओमिक्रॉन जिस रफ्तार से फैल रहा है, वक्त की बात है, हिंदुस्तान में आएगा, दूसरे देशों में भी आएगा, और इसीलिए इसमें कोई दो राय नहीं है, हम एक और एक वेव के सामने खड़े हुए हैं।
खड़े हुए हैं। यहाँ पर एक चीज़ आपसे जानना चाहूँगी कि ये जो वेरिएंट है, ये जो नस्ल है, ये शुरू हुई अफ्रीका से, लेकिन अभी जो ग्राफ है, जो NewsClick का भी ग्राफ है, उसके हिसाब से बाकी देशों में इसकी, इसके फैलाव की रफ्तार बहुत तगड़ी है। मतलब यूके डराने वाला है, अमेरिका, बाकी जो देश हैं, डेनमार्क और छोटे देश हैं, वहाँ पर भी काफ़ी इसका फैलाव है। तो इसकी क्या आपको वजह लगती है जहाँ पर पहले भी डोज ज़्यादा थी, वैक्सीनेटेड पॉपुलेशन ज़्यादा थी, यानी वहाँ आबादी को काफ़ी बड़ी संख्या में वैक्सीन मिल चुकी थी, बूस्टर वैक्सीन आदि इत्यादि सबकी चर्चा चल रही थी।
पहले देखें कि कहाँ कहाँ पर ज़्यादा बढ़ रहा है। अगर आप देखेंगे हमारे जो NewsClick के चार्ट्स है उसमें अगर देखेंगे तो आप देखेंगे वेस्टर्न यूरोप में बड़े तेज़ी से बढ़ रहा है। अब जो आपने कहा वेस्टर्न यूरोप में तेज़ी से बढ़ रहा है, ख़ास तौर से यूरोपियन यूनियन की जो कोर देश है, UK, France, Italy, Spain, Germany, इनमें फैलाव बड़े तेज़ी से हो रहा है।
Spain,
उसके साथ साथ नॉर्डिक कंट्रीज़ जो है उसमें भी हमको देख हम देख सकते हैं, उसमें भी फैलाव काफ़ी तेज़ी से हो रहा है, चाहे वो स्वीडन, नॉर्वे, डेनमार्क हो।
डेनमार्क हो,
डेनमार्क में तो काफ़ी फैल गया है कि वहाँ पर उनकी टेस्टिंग कैपेसिटी से भी बाहर जा रहा है। आपने पूछा कि यहाँ इतना बढ़ा क्यों है जबकि साउथ अफ्रीका में इसका शुरुआत हुआ है।
शुरू वहाँ से हुआ है।
देखिए, साउथ अफ्रीका का हकीकत ये है कि साउथ अफ्रीका का कनेक्शन अफ्रीका के अंदरूनी देशों से इतना नहीं है।
और यही एक अफ्रीका खासियत है कि क्योंकि एक कॉलोनीज के रूप में यूरोप वहाँ पर कब्जा कर कर रखे थे, उनकी वहाँ पर रेल लाइन्स अंदरूनी नहीं है, आपस में जो संबंध होने चाहिए वो भी नहीं है। ज़्यादातर संबंध उनकी वेस्टर्न यूरोप या अमेरिका से है। वो कॉलोनीज होने के नाते उनकी तथाकथित मदर कंट्रीज माने कॉलोनाइजर्स जिसे कह सकते हैं, उनका कब्जा होने के नाते उनके साथ वहाँ पर सामुद्रिक या हवाई जहाज से उनके संपर्क आवाजाही उधर है।
उनकी आवाजाही उधर है।
तो इसीलिए एक दूसरे के साथ इतना उनकी आना जाना नहीं है। और साउथ अफ्रीका में भी ये ख़ास तौर से ये जो नस्ल है, हम देख रहे हैं शहरों में पहले स्प्रेड करती है, हर जगह पे ही देखा हमने, तो शहरों में पहले स्प्रेड करेगी और गांव होते हुए वो दूसरे देशों में अगर जाएंगे उसको वक्त लगेगा। हम यहाँ भी देखे हैं कि मुंबई में हुआ तो दिल्ली में प्रभाव पड़ा, दूसरे शहरों में प्रभाव पड़ा, और गांव होते हुए आगे बढ़ना बहुत वक्त लगता है। इसीलिए वही चित्र हम यहाँ देख रहे हैं जिनके साथ कनेक्शंस है साउथ अफ्रीका, यूके, यूके के बाद जो है यूके से वेस्टर्न यूरोप की तरफ बढ़ा है और अमेरिका की तरफ बढ़ा है। तो ये चित्र हमारे सामने साफ है और इसीलिए जो आप कह रही है वो हमको देखने को मिल रहा है कि साउथ अफ्रीका के बाद यूनाइटेड किंगडम, इसके बाद यूरोपियन देशों जिनके साथ अमेरिका, यूके का खास संबंध है और अमेरिका, इन इन देशों में पहला प्रभाव पड़ेगा और इसमें कोई दो राय नहीं है, दुनिया इंटरकनेक्टेड है और इसीलिए हम पहले भी इसकी चर्चा कर चुके हैं।
जी।
ओमिक्रॉन साफ बता रहा है कि अगर दुनिया में अफ्रीका या गरीब देश जिसे least developed economic income, low income countries जिसे कहते हैं, उनकी अगर देखें वहाँ सिर्फ 1.2% वैक्सीनेट हुए हैं। अगर वो होगा तो लो नेक्स्ट जो है जिसको हम जिसमें हम भी आते हैं, लो मीडियम इनकम कंट्रीज जिसमें है, तो उस पर 13% हुआ है।
जी। जी।
और वो भी इसीलिए कि हिंदुस्तान उसमें काफ़ी बड़ा नंबर्स पैदा करता है और हिंदुस्तान में क्योंकि हमारे यहाँ वैक्सीन बनाने की क्षमता हमारे यहाँ है, हमारे यहाँ ज़्यादा वैक्सीनेट हुए काफ़ी अन्य मुल्कों से।
हम्म।
तो ये अगर इस तरह के विषमता रहेंगे जहाँ पर बूस्टर डोज अफ्रीका के देशों से ज़्यादा दी जा रही है सिर्फ 3 या 4 मुल्कों में, अमेरिका और यूके में जितना बूस्टर डोज दिया गया है वो अफ्रीका के लो इनकम कंट्री से ज़्यादा है।
जी। जी।
तो ये विषमता अगर रहेगी, जो डब्ल्यू एच ओ को डायरेक्टर जनरल भी कह चुके हैं, ये तो वैक्सीन अपार्थाइड है और जब तक ये रहेगा तो नए नस्लें आएंगे और एक covid19 बरकरार रहेगा। फार्मास्यूटिकल कंपनीज जो वैक्सीन बनाते हैं, जैसे मॉडर्ना है और फाइज़र है इस वक्त, उनकी तो पुआ बारह है, उनके तो मुंह में घी शक्कर कि उनकी मुनाफा, इतना मुनाफा फाइज़र ने दशकों तक नहीं किया है।
घी शक्कर।
मॉडर्ना का तो पहला सक्सेसफुल वैक्सीन ही यही है। तो बिलियंस ऑफ डॉलर्स इनकी इन आमदनी है। तो हम वैक्सीन कंपनियों के लिए covid 19 बरकरार रखेंगे या सब मिल के covid 19 के खिलाफ ऐसे व्यवस्था पैदा करें ताकि सब वैक्सीनेट हो और नए नस्लों का संभावना कम हो।
जहाँ पे सब सब वैक्सीनेट हो और नई नस्लों का आना रुके।
ये हमारे सामने चुनौती है और इस वक्त इस चुनौती को हम फेल कर रहे हैं।
जी, और जिस तरह से ओमिक्रॉन बढ़ रहा है, निश्चित तौर पर देश और दुनिया के लिए सबसे बड़े खतरे के तौर पे दिखाई दे रहा है। और आपने जैसा कहा कि लहर सामने खड़ी हुई है, उसमें हम आ, कितनी हमें प्रभावित करेगी ये बस समय की बात हो सकती है। जी,
चार हफ्ता हमारे यहाँ भी ये लहर आने वाली है, ये लग रहा है आंकड़ों से, दूसरे मुल्कों को देखते हुए हमारे यहाँ भी यही संभावना है,
यानी 2022 में हम जब जा रहे होंगे तब ओमिक्रॉन चारों तरफ जिस तरह से दुनिया में फैल रहा है, देश भी उसकी गिरफ्त में हो सकता है, ये आशंका है।
पर हो सकता है। अब ये ये आशंका है, ये सरकार भी इस वक्त ही कहना शुरू किया है, तो इसीलिए सिर्फ NewsClick की आवाज़ नहीं, मेरी आवाज़ नहीं है, ये सरकार भी यही कह रही है कि ये संभावना है।
जी जी जी। आ, इस जो आशंका है इस पर हम अपनी निगाह बनाए रखेंगे। और एक बात बहुत दिलचस्प लगती है कि जिस समय ओमिक्रॉन या कोरोना का संकट फैला हुआ है, वहीं दूसरी तरफ जो महाशक्तियां हैं वह एक दूसरे के खिलाफ भी तकरीबन जंग छेड़ने के मूड में हैं, टकराने के मूड में हैं, एक दूसरे के खिलाफ अभियान चला रही हैं। शायद यह बहुत बड़ा संकट पूरे के पूरे जियोपॉलिटिक्स के सामने है, जिस पर निगाह नज़र बनाए रखनी बेहद ज़रूरी है। शुक्रिया।